नमस्कार, मैं श्रेया शुक्ला, आप देख रहे हैं VK news. भारत की पत्रकार को पाक क्रिकेटर ने लताड़ लगा दी है। पाक खिलाड़ी danish kaneria ने भारतीय पत्रकार arfa khanum sherwani की ऑनलाइन क्लास लगा दी, जिसके बाद danish kaneria और arfa khanum sherwani ऑनलाइन नोकझोंक करने लगे। चलिए आपको पूरा मामला बता देते हैं। arfa khanum sherwani the wire में काम करती हैं। पत्रकार arfa khanum sherwani अक्सर कट्टर इस्लामी एजेंडे को आगे बढ़ाने के लिए जानी जाती हैं। इस बार अपने बयान में वो फंसते हुए नजर आ रही हैं। दरअसल भारत में चल रहे वनडे वर्ल्ड कप को लेकर arfa khanum sherwani देश के खिलाफ नकारात्मक माहौल बनाते हुए देखी गई। इसके बाद पाक क्रिकेटर ने उन्हें ऐसा जवाब दिया कि लोग वाह वाह करने लगे। आपको बता दें कि arfa khanum sherwani ने भारत पाकिस्तान मैच के दौरान अहमदाबाद में फैंस द्वारा जय श्री राम का नारा लगाने पर विवादित बयान दिया था। उन्होंने ट्वीट करके लिखा, विश्व कप के मैचों के दौरान कई फैंस के निंदनीय व्यवहार से एक भारतीय के रूप में मुझे शर्म महसूस हो रही है। मैं इससे लज्जित हूँ। खेल का उद्देश्य था लोगों को एक साथ लाना, लेकिन इसे लेकर गंदा असुरक्षित भावना और बहुसंख्यकवाद मोदी आर एस एस द्वारा पिछले दस साल में बनाए गए माहौल का प्रतीक है। हालांकि arfa khanum sherwani Pakistani wicket keeper बल्लेबाज मोहम्मद रिजवान द्वारा मैदान पर की जाने वाली नमाज को लेकर हमेशा खामोश रहती हैं। पाक क्रिकेटर danish kaneria ने इस बार उन्हें लपेट लिया और जवाब देते हुए कहा, अगर तुम एक भारतीय के रूप में शर्म महसूस कर रही हो तो मेरे देश पाकिस्तान में आ जाओ। भारत को तुम्हारे जैसे लोगों की जरूरत ही नहीं है। मैं आश्वस्त हूँ कि भारत में कई लोगों को तुम्हें पाकिस्तान भेजने का खर्च उठाने में खुशी होगी। arfa khanum sherwani के खुद के पोस्ट पर हंगामा मच गया, जिसके बाद सोशल मीडिया पर लोगों ने उन्हें जमकर लताड़ लगानी शुरू कर दी। जिसके बाद अरफा खानम ने कहा, danish kaneria ने उनकी ऑनलाइन लिंचिंग के लिए भीड़ छोड़ दी है और वो ट्विटर पर अब ट्रेंड कर रही हैं। उन्होंने कहा कि उन्हें दुख है कि कई धर्मों के फैंस द्वारा जिस अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेटर को प्यार किया गया वो अब एक सांप्रदायिक ट्रोल बन गया है। इसके बाद अरफा ने पाकिस्तान जाने से भी इनकार कर दिया और कहने लगे कि वो अपने देश को छोड़कर दुनिया में कहीं नहीं जाएंगी। इसके बाद danish kaneria ने arfa khanum sherwani द्वारा इस्तेमाल किए गए शब्द जैसे कि भीड़, लिंच, धार्मिक ट्रोल पर कटाक्ष किया। उन्होंने साफ कहा कि उनके खिलाफ इन प्रोपेगेंडा शब्दों का इस्तेमाल न किया जाए। danish kaneria ने पूछा कि क्या उन्होंने अपने ट्वीट में कहीं भी सांप्रदायिकता की बात की। दानिश ने कहा कि उन्होंने ऐसा नहीं किया। बता दें कि arfa khanum sherwani अक्सर आतंकी घटनाओं पर चुप्पी साध लेती है या फिर इस्लामिक कट्टरपंथियों का बचाव करती हुई दिखाई देती है। इस बार अरफा को पाक क्रिकेटर ने लपेट लिया है, जमकर जवाब सवाल हुए हैं और अब ट्रोल हो रही हैं अरफा। इस जानकारी पर आपकी जो भी राय है हमें कमेंट करके जरूर बताएं।
VK news, राष्ट्र के नाम।